हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने Instagram Lite पे किसी के साथ चैटिंग किया है और आप उसे अपनी साइड से और उसकी साइड से, मतलब दोनों साइड से डिलीट करना चाहते हैं, चाहे वो मैसेज आपने भेजा है, चाहे वो मैसेज आपने जिसके साथ चैटिंग किया है उसने आपको भेजा है, आप उसके मैसेज को भी दोनों साइड से, अपनी साइड से और उसकी साइड से बहुत ही आसानी से डिलीट कर सकते हैं। तो यही ट्रिक आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को बिना स्किप के वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करके हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना Instagram Lite एप्लीकेशन ओपन करना है और Instagram Lite एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ओके, और अब दोस्तों आपको इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है और अच्छे से समझना है, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको इसमें एक ऑप्शन मिलेगा ऊपर कॉर्नर में मैसेज का, तो आपको सिंपली इस मैसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको किसी भी एक चैट को सेलेक्ट करना है। जिस चैट के आप मैसेज डिलीट करना चाहते हैं आपको उस चैट को सेलेक्ट करना है। फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पर देखो दोस्तों, जैसे कि ये वाला जो मैसेज होता है ये तो डिलीट हो जाता है, बट दोस्तों ये जो मैसेज है ये डिलीट नहीं होता है। मतलब दोस्तों अपनी साइड के मैसेज को हम डिलीट कर सकते हैं दोनों तरफ से, बट दोस्तों ये जो मैसेज है इसे हम दोनों तरफ से डिलीट नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस मैसेज को दोनों तरफ से डिलीट करके आपको दिखाऊंगा। और दोस्तों बहुत से लोग आपको फेक ही प्रोसेस बताते हैं, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप के वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल सही जानकारी दूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इस मैसेज को डिलीट करके दिखाऊंगा कैसे आप इस मैसेज को दोनों साइड से डिलीट कर सकते हैं, अपनी साइड से और उसकी साइड से, ठीक है। तो देखो दोस्तों, आपको इस मैसेज को डिलीट करने के लिए इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है और इसमें दोस्तों आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, जैसे रिप्लाई, अनसेंड और कॉपी टेक्स्ट। तो आपको इसमें एक ऑप्शन मिलेगा अनसेंड का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको इसमें यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, कैंसिल और अनसेंड। तो आपको सिंपली अनसेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यह मैसेज डिलीट हो जाएगा दोनों साइड से, आपके साइड से भी और उसकी साइड से भी, ठीक है। देख सकते हो यहाँ से यह मैसेज डिलीट हो चुका है।
अब दोस्तों जो ये मैसेज है इसको कैसे डिलीट कर सकते हैं, देखिए आपको यहाँ पर इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है ऐसे। और दोस्तों यहाँ पर देखो तीन ऑप्शन मिलेंगे, रिप्लाई, रिपोर्ट, कॉपी टेक्स्ट, ठीक है। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, यहाँ पर अनसेंड का ऑप्शन नहीं है, तो आपको क्या करना है, आपको रिपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों ये लोडिंग लेगा और आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखो दोस्तों यहाँ पर ये रिपोर्ट करने के लिए बोलेगा, काफ़ी सारे ऑप्शन आपके सामने आएंगे, तो आप कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट करके इसको रिपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये देखो जैसे आप स्पैम कर सकते हो, यहाँ पर स्कैम और यहाँ पर फ्रॉड कर सकते हो। तो अगर आप स्पैम भी करोगे, कुछ भी करोगे, कुछ भी रिपोर्ट कर दो, तो दोस्तों ये मैसेज डिलीट होने वाला नहीं है, ठीक है। आप इसको डिलीट नहीं कर सकते, आप कितना भी रिपोर्ट करो आप उसकी तरफ के मैसेज को डिलीट नहीं कर सकते हैं। जिस बंदे ने आपके साथ बात की है उसने अपनी तरफ से आपको मैसेज सेंड किया है, उसके मैसेज को आप अपनी तरफ से डिलीट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आप अपने फ्रेंड को बोल सकते हैं जिसके साथ आप चैट कर रहे हो, भाई ये वाला मैसेज डिलीट कर दे, तो यह मैसेज डिलीट हो जाएगा, वरना ये मैसेज डिलीट नहीं होगा आपकी तरफ से। आप ये मैसेज डिलीट नहीं कर सकते हैं। जो लोग आपको बताते हैं यह मैसेज डिलीट कर सकते हैं आप अपनी तरफ से, तो दोस्तों वे सब लोग आपको फेक प्रोसेस बताते हैं, यह मैसेज डिलीट नहीं होता है। लेकिन दोस्तों इस मैसेज को डिलीट करने का एक तरीका है, आपको सिंपली बैक आना है और यहाँ पर आपको चैट पे क्लिक करके रखना है, ठीक है। और इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिलीट का, इस पर आपको क्लिक कर देना है, पूरा चैट डिलीट हो जाएगा। बट दोस्तों जो वो मैसेज है उसकी तरफ से डिलीट नहीं होगा, यह मैसेज आपकी तरफ से डिलीट होगा। जैसे यहाँ पर देखो दोस्तों मैं आपको इस चैट को पूरा डिलीट करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मैंने डिलीट पे क्लिक किया, अब यहाँ पर दो ऑप्शन आ चुके हैं, परमानेंटली डिलीट चैट, तो मैं इस पर डिलीट पे क्लिक करता हूँ और डिलीट चैट हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर पूरा चैट डिलीट हो चुका है, मगर दोस्तों आपने जो मैसेज डिलीट किए हैं वो आपकी तरफ से डिलीट होंगे। आपने जिसके साथ चैटिंग किया है उसने आपको अपनी तरफ से जो मैसेज सेंड किए हैं उसकी तरफ से कोई भी मैसेज डिलीट नहीं होगा, आपके तरफ से मैसेज डिलीट होगा, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर पूरा चैट डिलीट हो चुका है। तो दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, comment करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.